गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विश्णू, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरूर साक्षात परब्रह्मा, तस्मेशी गुरुवे नम्हा रादे रादे, मेरे प्यारे भाईयों, बेहनों, माताओं वाबंधों, संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों, बेशाक्मास, गुरूवार की शाम, मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, नारायन कवच, बंधों, बेशाक्मास और गुरूवार भगवान विश्णू के अतिक प्रिये हैं सो यदि आप आज गुरूवार की शाम, नारायन कवच को सुनते हैं, तो भगवान शीहरी आपकी हर तरहें से रक्षा करेंगे और साथ ही कवच रूप में आपके हर पल साथ रहेंगे और आपका कोई भी बिमारी कुछ नहीं पिगाड़ पाएगी बंधों साथ ही शीहरी आपकी हर मनो कामना पूरी करेंगे बंधों पूरन विश्वास, सची निष्ठा, एक काक्र मन के साथ ही नारायन कवच को सुनना ताकि आपकी हर समय शी नारायन रक्षा कर सकें, आपकी मनो कामना पूरी कर सकें बंधों यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सकें बंधों वीडियो को पूरी सुनें सुनने के बाद कम्मेंट बोक्स में ओम नमो नारायन आये जरूर लिखें बोलो विश्नु भगवान की जै हो नारायन भगवान की जै हो राजा प्रिक्षित ने पूछा भगवन देव राज इंद्र ने जिससे सुरक्षित होकर शत्रों की चतुरंगनी सेना को खेल खेल में अनायास ही जीत कर त्रिलोकी की राज लक्ष्मी का उभव किया आप उस नारायन कवश को सुनाईए और यहें भी बताईए कि उन्होंने उससे सुरक्षित होकर राण भूमी में किस प्रकार आक्रमान कारी शत्रों पर विजे प्राप्त की शीशुक देव जी ने कहा प्रिक्षित जब देवताओं ने विश्वरूप को प्रोहित बना लिया तब देवराज इंद्र के प्रशन करने पर विश्वरूप ने नारायन कवश का उपदेश दिया तुम एककागर चित हो कर उसे सुनू विश्वरूप ने कहा देवराज इंद्र भय का अफसर उपस्थित होने पर नारायन कवश धारन करके अपने श्रीर की रक्षा कर लेनी चाहिए उसकी विधी इस प्रकार है पहले हाथ पैधो कर आच्मन करें फिर हाथ में कुश की पवित्री धारन करके उत्तर मुख करके बैठ चाहिए इसके बाद कवच धारन प्रियंत और कुछ ना बोलने का निश्चे करके पवित्तरता से ओम नमो नारायनाय द्वारा हिदे आदे अंग नियास करें और फिर इसी मंत्र से पैरों, घुटनों, जांगों, पेट, रिदे, वक्षस्तल, मुख और सिर में नियास करें उर्वोक्त मंत्र के यकार से लेकर ओम कार तक आठ अक्षरों का सिर से अरम कर उन्हें आठ अंगों में विप्रित क्रम से न्यास करें इसके बाद ओम विश्णवे नमे इस मंत्र के पहले के पहले अक्षर ओम का रिदय में वी का ब्रह्म रंद्र में और शिय का भोहों के बीज में न का चोटी में वे का दोनों नित्रों और न का श्रीर की सबगांठों में न्यास करें इसके बाद ओम म अस्त्रायफट कहे कर दिगबंद करें इस प्रकार नियास करने से इस विदी को जानने वाला पुरुष मंत्र में हो जाता है इसके बाद समग्र एश्वरे, यश, धरम, लक्ष्मी, ज्यान, वेराग्य से परिपूरण इष्टदेव भगवान का ध्यान करें और अपने को भी तद रूप ही चिंतन करें इसके बाद विद्या, तेज और तप्प्स रूप इस कवच का पाठ करें भगवान शी हरी गरुट जी के पीट पर अपने चरन कमल रखे हुए हैं अनिमा आदी आठों सिध्या उनकी सेवा कर रही हैं आठ हाथों में शंक, चक्र, धाल, तलवार, गदा, बान, धनुष और पाश धारन किये हुए हैं वे ही ओमकार सुरूप प्रभू सब प्रकार से सब और से मेरी रख्शा करें मतस्यमूर्टी भगवान जल के भीतर, जल ज़ंतों से, वरुन के पाश से मेरी रख्शा करें माया से प्रम्चारी रूप धारन करने वाले वामन भगवान स्थल पर और विश्वरूप शीत्री विक्रम भगवान आकास से मेरी रक्षा करें जिनके घोर अटहास करने पर सब दिशाएं गुंजुटी थी गर्णफती देत्य पत्नियों के गरब गिर गए थे वे देत्य यूद्पतियों के शत्रू भगवान नर्सिंग किले जंगल रन भूमी आदी विकट स्थलों में मेरी रक्षा करें अपनी दाड़ों पर प्रित्वी को उठा लेने वाले यग्यमूर्ती वरहा भगवान मार्ग में परशुराम जी परवतों के शिक्रों पर और लक्ष्वन जी के सहीद भरत के बड़े भाई भगवान रामचंद्र परवास के समय मेरी रक्षा करें भगवान नारायन, मारन, मोहन आदी, भयंकर अभिचारों और सब प्रकार के प्रमादों से मेरी रक्षा करें रिशी शेष्ट नर्गर्व से योगेश्वर भगवान दक्तातर योग के विगनों से और त्रिगुनदी पती भगवान कपिल करम बंधन से मेरी रक्षा करें परम रिशी सनतकुमार काम देव से है गिर्व भगवान मारग में चलते समय देव मूर्तियों को नमस्कार आदी ना करने के अपराद से देव रिशी नारद सेवा अपराधों से और भगवान कच्छब सब परकार के नर्कों से मेरी रक्षा करें भगवान धन्मंत्री खूपत्य से जी तेंद्र भगवान रिशब देव सुख दुख आदि भय दायक द्वन्दों से यग्ये भगवान लोका पवाद से बलराम जी मनुश्यकृत कष्टों से और शीशेष जी क्रोध वश नामक सर्पों के गनों से मेरी रक्षा करें भगवान शी क्रिश्न धैपायन व्यास्ट अज्यान से बुद्ध देव पाक खंडियों से प्रमाज से मेरी रक्षा करें धरम रक्षा करने वाले महान अवताध धरन करने वाले भगवान कलिक पाप बहुल कलिकाल के दोशों से मेरी रक्षा करें प्राते काल भगवान केशव अपनी गदा लेकर कुछ दिन चड़ जाने पर भगवान गोविन अपनी बांसुरी लेकर दोपहर के पहले भगवान नारायन अपनी तिक्षन शक्ति लेकर और दोपहर को भगवान विश्णु चक्र राज सुदर्शन लेकर मेरी रक्षा करें के बाद रिशीकेश अर्द्राप्ति के पूर्व तधा अर्द्राप्ति के समय अकेले भगवान पदम नाब मेरी रक्षा करें रात्री के पिछले पहर में शी वसलांचन शीहरी उशाकाल में खड़कदारी भगवान जनार्दन सुर्योदेजे पुर्षिदा मोदर और आपका आकार चक्र की दरहे हैं आपके किनारे का भाग प्रले कालीन अगनी के समान अत्यंत दिवर है आप भगवान की प्रेणा से सब और घूमते रहते हैं जैसे आग वायू की सहायता से सुखे घास फूस को जला डालती है वैसे ही आप हमारी शत्रुसेना को शिक्र से श फूटने वाली चिनगारियों का सपर्ष व्रच के समान असह है आप भगवान अजित की प्रिया है और मैं उनका सेवक हूँ इसलिए आप कुश्मान विनायक यक्ष राक्षस भूत और प्रेद आधी ग्रहों को अभी कुचल डालिए कुचल डालिए मेरे शत्रों को चूर कर दीजिए शंक्षेष्ठ आप भगवान शिक्रिशन के फूंकने से भयंकर शबत करके मेरे शत्रों का दिल दहला दीजिए एवं यातुधान प्रमत प्रेद मात्रिकां पिशाथ ब्रह्म राक्षस आधी भयावने प्राणियों को यहां से तुरंत भगा दीजिए भगव भगवान की प्यारी ढाल आप में सेकडो चंद्राकार मंडल है आप पाप द्रिष्टी पाप आत्मा शत्रों की आंखे बंद कर दीजिए और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए सुरे आदी ग्रहे धूम केतु आदी तारे दुष्ट मनुष्य सर्प आदी रेंग के विरोधियों वे सभी भगवान के नाम रूप आयुदों का कीतन करने से तत्काल नश्ट हो जाते हैं ब्रिहद रतंतर आदी साम वेदिये स्तोत्रों से जिनकी स्तुदी की जाती है वे वेदमूर्ती भगवान गरुड और विश्वक सेंजी अपने नाम उच्चारन के प प्राणों को सब प्रकार की अपत्तियों से बचाएं जितना भी कारें अत्वा कारण रूप जगत है वह वास्तव में भगवान ही है इस सत्ते के प्रभाव से हमारे सारे उप्दब नश्ट हो जाएं जो लोग ब्रह्म और आत्मा की एकता का अनुभव कर चुकी हैं उनकी नामक्शक्तियों को धारन करते हैं यह बात निश्चित रूप से सत्त्य है इस कारण सरवग्ये सरव्यापग भगवाशीहरी सदा सरवत रूप सरूपों से हमारी रक्षा करे जो अपने भयंकर अटहा से सब लोगों के भै को भगा देते हैं और अपने तेज से सब का ग्रस लेते हैं वे भगवान नर्सिंग दिशा विदिशा में नीचे उपर बाहर भीतर सब और से हमारी रक्षा करें देवराज इंद्र मैंने तुमें यह नारायन कवच सुना दिया इस कवच से तुम अपने को सुरक्षित कर लो बस फिर तुम अनायासी सब द्यत्ते उसके पैर छू देता है ततकाल समस्थ भयों से मुक्त हो जाता है जो इस वेशनवी विद्या को धारन कर लेता है उसे राजा डाकू प्रेत पिशाच आदी और बाग आदी हिंसक जीवों में किसी प्रकार का भय नहीं होता देवराज प्राचीन काल की बात है एक कोशिक ग ब्रहामन का श्रीर पड़ा था उसके उपर से एक दिन गंधर वराज चित्र रत अपनी इस्त्रियों के साथ विमान पर बैट कर निकले वहां जाते ही वे नीचे की और सिर की विमान सहीत आकास से प्रित्वी पर किर पड़े इस धटना से उनके आश्चरे की सीमा ना रही जब उन्हें बाल के लिए मुन्यों ने बतलाया कि यह नरायन कवच धारन करने का प्रभाव है तब उन्होंने उस ब्रहामन देव की हडियों को ले जाकर पूरव वाहिनी सरस्वती नदी में प्रभाहित कर दिया और फिर शनान करके अपने लोग को चले गए शीशुक देव जी कहते हैं प्रिक्षिद जो पुरुष इस नरायन कवच को समय पर सुनता है जो आधर पुर्वक इसे धारन कता है उसके सामने सभी प्रानी आधर से जुग जाते है और वे सब प्रकार के भयों से मुक्त हो जाता है प्रिक्षिद शत कर्तु इंद्र ने आचरे विशुरूप जी से यह वैशनवी विद्या प्राप्त करके रान भूमी में असरों को जीत लिया और वे त्रैलोग के लक्ष्मी का उभ्भोग करने लगे बोलो शी मिश्नु भगवान की जैहो राधे राधे जैशी कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद